Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज नीट 22 यूजी व पीजी admission के regarding दो केसेस की हियरिंग है। पहला केस Madras High court में फाइल है, जो NMC rule 50% private seat government fees के regarding है, और दूसरा केस सुप्रीम कोर्ट में ईडब्ल्यूएस की लिमिट के regarding है, जिसके कारण 21 की यूजी व पीजी की Counseling काफी दिनों तक होल्ड रही थी। इसमें Madras High court का केस जो 50% seat के regarding है, उसका आज डिसीजन यूजी व पीजी दोनों स्टूडेंट के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। हमें आज ही मालूम चल जाएगा कि ये 50% private seat government fees पर होंगी या नहीं होंगी, क्योंकि ये रूल यूजी व पीजी दोनों के लिए लागू है और पीजी की Counseling फर्स्ट ऑफ सितंबर 22 से स्टार्ट होने जा रही है। इसका शेड्यूल भी जारी हो चुका है। तो आज Madras High court एनएमसी यानी अगर स्टूडेंट के फेवर में इस केस का डिसीजन दे देता है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर नेक्स्ट हियरिंग डेट देता है और वो फर्स्ट सितंबर की डेट के बाद डेट देता है तो फिर ये रूल इम्प्लीमेंट हो पाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट सितंबर के बाद पीजी की Counseling स्टार्ट हो जाएगी और एक बार जब पीजी की Counseling स्टार्ट हो जाएगी तो उसके बाद में ये रूल लागू हो पाना मुश्किल है, क्योंकि admission पुराने रूल के हिसाब से यानी सभी 100% seat पर फुल fees के हिसाब से होंगे। तो जब ये पीजी में नहीं हो पाएगा तो यूजी में भी हो पाना मुश्किल है। तो आज का डिसीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी नीट पीजी की Counseling पर स्टे भी नहीं आ सकता, क्योंकि एट्थ अगस्त 22 को सुप्रीम कोर्ट में पीजी के कुछ स्टूडेंट ने पीजी के आंसर की रिलीज को लेकर पीजी Counseling में स्टे की डिमांड की थी, जिसकी हियरिंग के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने यह साफ कह दिया था कि अभी पीजी की Counseling पर किसी भी कंडीशन में स्टे नहीं दिया जा सकता है। तो आज का Madras High court का डिसीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और ये आज 12 से लेकर के ये 1:30 पीएम तक इसका डिसीजन आ जाएगा, इसकी हियरिंग होगी, इसका डिसीजन आ जाएगा। तो जैसे ही दोनों केसेस का जो भी डिसीजन रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन ये आज का डिसीजन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा ये मैंने आपको बता दिया है। तो देखते हैं क्या रहता है इसका डिसीजन, जैसे ही रहेगा हम आपको अपडेट करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।